पुषकर में आमादी पार्टी की रास्तिय प्रवक्ता और विदायक अलका लांबा सेनिवार को धार्मिक नगरी पुषकर पहुची उन्होंने यहाँ नए रंगजी मंदीर से पार्टी के इस्थाने उमिदवार रियाज अहमद मंसूरी के समर्तन में रेली निकाल कर सबा को संबोधित किया पत्रकारों से बादचीत में लांबा ने कहा कि राइस्तान की जनता बदलाव चाती है और आम आदमी पार्टी तीसरा सबसे मजबूत दल है उन्होंने कहा कि पार्टी दिल्ली की तर्च पर कारे करेगी और युवाओं को रोजगार, किसानों को कर्ज मुक्ती, सईत ब्रस्टाचार, महिला सुरक्षा जैसे मुद्दो पर खरी उतरेगी लांबा ने कहा कि राइस्तान में 36 उमिदवारों की गोशना की जा चुकी है और 50 उमिदवार तैयार है उन्होंने कहा कि 200 सीटों पर उमिदवार उतारेंगे और जादा से जादा उमिदवार जीत कर आएंगे आम सबास से पहले उन्होंने पुषकर सरोवर की पूजा अर्चना और जगत पिता ब्रह्मा के दर्चन कर अपनी जीत के लिए मनोकामना मांगी और हमने जो जनता के लिए मेनफिश्टों तेयार किया कर रहा है उसके आधर पर चुनाओ लगना जाए मुझे बहुत खुशी हो रही है कि मैं रियास एहमद मनसूरी जी जो हमारे यहां से अजमेर से हमारे पुषकर से जो है विधाय के उमिद्वार हैं वो मुझे पुषकर लेकर आए हैं और यहां पर आप देख रहे हैं कि कुमी एक्टा का इतना बड़ा उधारन दिखता है कि मेरे जो भाई मुझे यहां पर लेकर आए हैं और हम लोग यहां पर एक सभा को भी अभी संभोधित करेंगे दो दिवस्य राजस्थान की मैं दोरे पर हूँ हम लोग यहां पर 36 अपने उमीद्वारों की घुशना कर चुके हैं 50 उमीद्वारों बिल्कुल तैयार है लिस्ट जल्द हम लोग जारी करेंगे और हम लोग बिल्कुल राजस्थान को एक विकल्प आम आदमी पार्टी के रूप में देने जा रहे हैं स्वामी न्यूज के सभी दर्शक तरोताजा खबरों के रहे यूट्यूब पर स्वामी न्यूज को सब्सक्राइब करें साथ ही शेहर से जुड़ी तमाम खबरों के तुरंत अपडेट्स के लिए बेल आइकन पर क्लिक करें यह न्यूज आपको कैसी लगी इसके लिए हमें कमेंट बॉक्स में आपके अमुले सुझाओ दीजिये और इस वीडियो को लाइक को शेयर करें